बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट्स, आज हम एक्सरसाइज 3.2 चैप्टर नंबर 3 की स्टार्ट करेंगे, जिसके क्वेश्चन नंबर 2 से लेकर 6 तक हम आज इस लेक्चर में करेंगे, सॉल्व करेंगे। और इससे पीछे जो एक्सरसाइज 3.1 है, अगर किसी भी स्टूडेंट को उसमें किसी भी क्वेश्चन के अंदर प्रॉब्लम है तो वो व्हाट्सएप ग्रुप पे मेरे से डिस्कस कर सकता है। तो आइए देखते हैं एक्सरसाइज 3.2 का क्वेश्चन नंबर 2। एक्सरसाइज आपके पास है 3.2, क्वेश्चन नंबर 2 है, उसका सेकंड पार्ट है, ये आपके स्मार्ट सिलेबस का हिस्सा है। Find the inverse of the following matrix. आपने क्या करना है कि ये एक मैट्रिक्स दिया गया है आपके पास, आपने इसका इन्वर्स फाइंड करना है। अब इन्वर्स फाइंड करना है तो स्टूडेंट्स, ऐसा मैट्रिक्स जो आपके पास सिंगुलर मैट्रिक्स हो, ऐसे मैट्रिक्स, सिंगुलर मैट्रिक्स वो मैट्रिक्स होता है जिसके जो है डिटर्मिनेंट इक्वल टू ज़ीरो हो। तो जो सिंगुलर मैट्रिक्स होता है उसका इन्वर्स पॉसिबल नहीं होता, और जो नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स होता है और ऐसा मैट्रिक्स जिसका डिटर्मिनेंट जो है वो ज़ीरो के इक्वल ना हो, हम उसको कहते हैं कि ये आपके पास नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है। अब आपने इन्वर्स जो है इससे पीछे वाले एक्सरसाइजेज में भी सीखा है, और आपने चैप्टर नंबर 1 में जो कि क्लास नाइन्थ के मैट्रिसेस था उसमें भी आपने सीखा होगा। हमने क्या किया, सबसे पहले इस क्वेश्चंस को, इस जो आपको मैट्रिक्स गिवन है इसको आपने नाम दिया है ए का, लेट कर लिया कि ये मैट्रिक्स ए के इक्वल है आपके पास। The inverse of A is denoted by A की पावर माइनस वन, इस तरह से इसको डिनोट किया जाता है। नेक्स्ट आपने, नेक्स्ट आपके पास जो इनवर्स का फार्मूला है वो ये है कि ए इनवर्स इक्वल है adjoint of A divided by A का डिटर्मिनेंट। अब एडजॉइंट किस तरह से लेते हैं, टू क्रॉस टू मैट्रिक्स का एडजॉइंट जो है वो बहुत ही ईजी है। आपके पास ये जो डायगोनल एंट्रीज है माइनस टू और फाइव, इनकी आपने जगह को रिप्लेस करना है। फाइव की जगह पे टू लिखना, माइनस टू लिखना है और टू माइनस टू की जगह पे फाइव को ले जाना है। और ये जो नॉन डायगोनल एंट्रीज हैं इनमें आपने क्या करना है कि ये जो माइनस है इसको प्लस कर देना है और जो प्लस वाली टर्म्स है इसको माइनस कर देना है। डायगोनल एंट्रीज़ की जगह रिप्लेस करते हैं और नॉन डायगोनल एंट्रीज़ की साइन को चेंज करते हैं, अगर प्लस है तो माइनस कर देंगे। तो ये आपने उसका एडजॉइंट ले लिया। नेक्स्ट आपने क्या फाइंड करना है, उसका डिटर्मिनेंट। टू क्रॉस टू का डिटर्मिनेंट किस तरह से फाइंड किया जाता है कि पहले आपने डायगोनल एंट्रीज़ को आपस में मल्टीप्लाई करना है, फिर माइनस, फिर नॉन डायगोनल एंट्रीज़ को आपस में मल्टीप्लाई करना है। अब ये जो है आपके पास डायगोनल को मल्टीप्लाई करेंगे तो टू फाइव ज़ा माइनस टेन आएगा और ये जो है फोर मल्टीप्लाई बाई थ्री तो ट्वेल्व आएगा। ये माइनस और ये माइनस मिल के प्लस हो जाएंगे, ये आ जाएगा माइनस टेन प्लस ट्वेल्व और टेन में से आपने ट्वेल्व ने माइनस किया तो ये टू आ जाएगा आपके पास। अब आप यहाँ से ये देख सकते हैं कि ये जो ए का डिटर्मिनेंट है वो नॉट इक्वल टू ज़ीरो है, ज़ीरो के इक्वल नहीं है।
तो is called a non singular matrix, so the inverse of A is possible. अब क्या है कि ए जो है वो उसका इनवर्स पॉसिबल है आपके पास। उसका फार्मूला ये है one over A determinant into adjoint of A. अब ये वन एज it is आ गया, डिटर्मिनेंट की वैल्यू क्या है टू, वो यहाँ पे पुट कर दी, और ये जो है ये एडजॉइंट ऑफ ए है, आपने ये पुट कर दिया, और आपने क्या किया इस टू को इसकी हर एलिमेंट्स के साथ डिवाइड कर दिया एंड पे आके। अब आपको पता है कि इसमें कुछ टर्म्स कैंसिल होती हैं, जैसे कि ये टू टू से कैंसिल आउट होगा तो माइनस वन बच जाएगा, और ये टू फोर फोर टू पे डिवाइड होगा तो टू बच जाएगा। ये आपके पास इस क्वेश्चन का आंसर है, ये इनवर्स है उस मैट्रिक्स का जो आपको दिया गया है। नेक्स्ट आपके पास क्वेश्चन है question number three, solve the following system of linear equations. आपके पास ये दो लीनियर इक्वेशंस दी गई हैं, ये एक सिस्टम है। सिस्टम क्या होता है कि जब भी इक्वेशन ए दो या दो से ज़्यादा इक्वेशंस होंगी तो आपके पास वो सिस्टम ऑफ इक्वेशंस कहलाएगा। दो या दो से ज़्यादा इक्वेशंस आपके पास एक साथ हों तो वो सिस्टम ऑफ इक्वेशंस होता है। अब लीनियर क्यों कह रहा है कि लीनियर इक्वेशंस का आपको पता है कि ऐसी इक्वेशन जिसमें वेरिएबल की पावर, जिसमें वेरिएबल इसमें क्या है एक्स वन और एक्स टू है, ऐसी इक्वेशन जिसमें वेरिएबल की पावर जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा वन हो, उसको हम कहते हैं कि ये आपके पास लीनियर इक्वेशंस है। आपके पास जैसे कि ये एक्स वन जो है ये वेरिएबल है, एक्स टू जो है ये भी वेरिएबल है, इसकी भी पावर देखें तो वन है, इसकी भी पावर वन है। ऐसी इक्वेशन जिसकी पावर या डिग्री वन हो उसको हम कहते हैं कि ये लीनियर इक्वेशंस हैं। अब ये दो लीनियर इक्वेशंस हैं तो इनको जो है आपने मैट्रिसेस की फॉर्म में सॉल्व करना है। तो डियर स्टूडेंट्स, मैट्रिसेस की सबसे बड़ी जो एप्लीकेशन है वो यही है कि आप किसी भी सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशंस को या सिस्टम ऑफ इक्वेशंस को जो है आप मैट्रिसेस के फॉर्म में लिख के उसको ईजीली आप सॉल्व कर सकते हैं। अब आपने क्या करना है कि इनको इन मैट्रिक्स फॉर्म में लिखना है। मैट्रिक्स फॉर्म में जब लिखेंगे तो आपने क्या करना है कि ये फर्स्ट जो मैट्रिक्स होगा इसमें पहले एक्स वन का कोफिशिएंट आएगा इक्वेशन वन का, यहाँ पे एक्स टू का कोफिशिएंट आएगा जो कि थ्री है। नेक्स्ट जो रो होगी आपके पास उसमें जो सेकंड इक्वेशन है उसके पहले वेरिएबल का कोफिशिएंट आएगा और यहाँ पे नेगेटिव इक्वेशंस का कोफिशिएंट होगा आपके पास। नेक्स्ट आपके पास क्या है कि एक ये वेक्टर मैट्रिक्स आएगा या जिसको कॉलम मैट्रिक्स बोलते हैं। इसमें आपके पास जितने भी वेरिएबल्स हों उनको लिखते हैं कॉलम वाइज। जैसे कि इसमें दो, दोनों में दो वेरिएबल्स एक्स वन और एक्स टू, पहले एक्स वन रखेंगे और दूसरा एक्स टू रखेंगे, फिर इक्वल टू है बीच में यहाँ पे, फिर ये इक्वल टू आ जाएगा। फिर इस मैट्रिक्स में आप क्या करेंगे कि ये जो कांस्टेंट्स लिखे हुए हैं इसको लिखेंगे, ये कांस्टेंट का मैट्रिक्स होता है आपके पास।
अब, अब आपने क्या करना है कि इस मैट्रिक्स को ए का नाम दे देना है, इस मैट्रिक्स को कैपिटल एक्स का नाम दे देना है और इस मैट्रिक्स को बी का नाम दे देना है। अब आपके पास ये क्या लिखा हुआ है, A X equal to B, A X equal to B. ये जो ए होता है इसको मैट्रिक्स ऑफ कॉफिशिएंट्स बोलते हैं हम, और ये कांस्टेंट मैट्रिक्स होता है और ये वेरिएबल का मैट्रिक्स होता है। ये और ये दोनों कॉलम मैट्रिक्स है या वेक्टर मैट्रिक्स है आपके पास, और ये जो है आपके पास एक स्क्वायर मैट्रिक्स है जिस, जिसकी दो रोज हैं और दो कॉलम्स हैं। अब आपके पास ये आ गया A X equal to B, और इसको मैंने कल भी बताया था कि ये आपके पास मैट्रिक्स इक्वेशंस होती है। इसमें आपको के पास ए भी पता है आपको और बी भी पता है। आपने क्या चीज़ फाइंड करनी है, ये एक्स मैट्रिक्स फाइंड करना है बेसिकली। अब ए को आप जब राइट साइड पे लेके आएंगे तो ये आएगा ए इनवर्स इंटू बी। अब ए इनवर्स किस तरह से फाइंड करते हैं, उसी तरह से जिस तरह से आपने एक्सरसाइज 3.2 के फर्स्ट क्वेश्चन में फाइंड किया है कि पहले इस ए का एडजॉइंट फाइंड करेंगे फिर इसका डिटर्मिनेंट लेंगे। अब इसका डिटर्मिनेंट लिया तो वो माइनस थर्टीन आ गया, एडजॉइंट लेंगे ये माइनस वन फोर की जगह पर चला जाएगा, फोर वन की जगह पे आ जाएगा, ये माइनस थ्री हो जाएगा, ये भी माइनस थ्री हो जाएगा आपके पास। नेक्स्ट आपने क्या करना है कि ये इनवर्स आ गया आपके पास, ए इनवर्स आ गया जो कि माइनस वन ओवर थर्टीन, क्योंकि ये माइनस इसके साथ है तो आपको बताया कि ये नीचे जो है डिनोमिनेटर में माइनस नहीं लिखे थे, अगर लिखा भी हो तो उसको ऊपर लिखते हैं न्यूमिनेटर के साथ। ये आपने लिख लिया, ये इनवर्स आ गया। इसको 13 से इसलिए डिवाइड नहीं कर रहा कि पहले आप इसको बी से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे देखें तो ये बी से मल्टीप्लाई हो रहा है, तो पहले बी से मल्टीप्लाई कर लें। अगर पहले 13 से डिवाइड भी कर लेंगे तो कोई मसला नहीं है, लेकिन फिर बाद में जब आप मल्टीप्लाई करेंगे इसको बी के साथ तो आपको एलसीएम लेना पड़ेगा। उस एलसीएम से बचने के लिए इसलिए मैं लास्ट में इसको मल्टीप्लाई करता हूँ। अब आपने क्या करना है कि ये आपके पास ए इनवर्स का मैट्रिक्स आ गया, ये आपके पास बी मैट्रिक्स आ गया। अब आपको पता है ये और ये मैट्रिक्स आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं। अब मल्टीप्लाई होने के लिए एक कंडीशन होना बहुत ज़रूरी है, तब ही दो मैट्रिक्स आपस में मल्टीप्लाई हो सकते हैं कि ये जो फर्स्ट मैट्रिक्स है इसके नंबर ऑफ़ कॉलम्स और ये जो सेकंड मैट्रिक्स है इसके नंबर ऑफ़ रोज़ जो है वो बराबर होने चाहिए। अगर ये बराबर होंगे तो then दो मैट्रिसेस आपस में मल्टीप्लाई हो सकते हैं। अब ये देखें तो इसका एक फर्स्ट कॉलम और सेकंड कॉलम, इसके दो कॉलम और इसकी एक रो और दो रो हैं, तो ये आपस में मल्टीप्लाई हो सकते हैं। किस तरह से ये पहला जो रो है इसकी, ये पहले कॉलम से मल्टीप्लाई होगी, ये माइनस वन फाइव से मल्टीप्लाई होगा तो माइनस फाइव आएगा आपके पास, ये माइनस थ्री इस सेवन से मल्टीप्लाई होगा तो ये माइनस ट्वेंटी वन आएगा। फिर ये सेकंड रो जो है फर्स्ट कॉलम इसी कॉलम से मल्टीप्लाई होगा, ये माइनस थ्री फाइव से मल्टीप्लाई होगा तो फिफ्टीन हो जाएगा, ये फोर जो है सेवन से मल्टीप्लाई होगा तो प्लस का ट्वेंटी सेवन आएगा। अब आप माइनस ट्वेंटी फाइव, फाइव और माइनस ट्वेंटी वन तो ये माइनस ट्वेंटी सिक्स आएगा, और ये आपके पास जो है ट्वेंटी एट में से फिफ्टीन निकालेंगे तो थर्टीन बचेगा आपके पास। अब आपने क्या करना है कि इस थर्टीन से हर इस नंबर को डिवाइड करना है। जब डिवाइड करेंगे तो ये थर्टीन टू सा ट्वेंटी सिक्स होगा, ये माइनस माइनस कैंसिल आउट हो जाएंगे। यहाँ पे आपके पास थर्टीन वन ज़ा थर्टीन आएगा और ये माइनस वन आएगा। तो सो एक्स वन की वैल्यू टू आएगी और एक्स टू की वैल्यू माइनस वन आएगी। यही आपके पास वो जो सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशंस दिया गया था उसका ये सोल्यूशन है। एक्स वन टू है और एक्स टू जो है वो माइनस वन है आपके पास। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास क्वेश्चन नंबर फोर और उसका आपके पास है फोर्थ पार्ट। अब फोर्थ पार्ट में वो क्या कहता है कि आपने फाइंड करना है, तीन मैट्रिसेस आपको दिए गए हैं ए बी एंड सी, और आपने ये जो है एसोसिएटिव लॉ ऑफ सब्ट्रैक्शन जो है ये आपने वेरीफाई करना है कि आपने पहले क्या करना है, बी में से सी को माइनस करना है, इनका जो आंसर आएगा उस आंसर को फिर ए में से माइनस करना है आप लोगों ने। सबसे पहले आप देखें तो ब्रैकेट वाली चीज़ को सॉल्व करते हैं तो ब्रैकेट वाली चीज़ को सॉल्व करेंगे कि बी माइनस सी, ये बी मैट्रिक्स लिखा है और ये सी मैट्रिक्स लिखा है और बीच में सब्ट्रैक्शन का साइन है तो ये सब्ट्रैक्शन का साइन आ गया आपके पास। और स्टूडेंट्स जैसा कि हमने पहले भी डिस्कस किया था कि दो मैट्रिसेस तब ऐड हो सकते हैं या सब्ट्रैक्ट हो सकते हैं कि जब दोनों का ऑर्डर सेम हो। जितने नंबर ऑफ रोज़ और number of column first matrices के हैं उतने ही नंबर ऑफ रोज़ और number of column second matrix के होने चाहिए आपके पास। ये देखें ये थ्री क्रॉस थ्री है, तीन कॉलम है, तीन रोज़ हैं, इसकी भी तीन रोज़ तीन कॉलम्स हैं, तो ये आपस में सब्ट्रैक्ट हो सकते हैं। इस टू में से इस वन को माइनस करेंगे, इस वन में से इस थ्री को माइनस करेंगे, इस माइनस वन को इस माइनस टू से मल्टीप्लाई कर, ओ, सॉरी माइनस करेंगे, यानी कि क्रॉस्पोंडेंस एंट्रीज को जो है वो आपस में सब्ट्रैक्ट करना है, पहली को पहले वाली से, सेकंड वाली को सेकंड वाली से, थर्ड वाली को थर्ड वाली से। तो ये आपने सब्ट्रैक्ट कर दिया सभी में से। सब्ट्रैक्ट करने के बाद आपके पास जो बी माइनस सी का आंसर आया है वो आपके पास ये मैट्रिक्स है, आपके पास ये मैट्रिक्स है। अब आपने क्या करना है, इस मैट्रिक्स को ए मैट्रिक्स से सब्ट्रैक्ट करना है। ये आपके पास ए मैट्रिक्स आ जाएगा, ये सब्ट्रैक्शन आ गई और ये बी माइनस सी का आंसर आ गया। अब इसको भी उसी तरह से आपने सब्ट्रैक्ट करना है जिस तरह से बी में से बी में से सी को सब्ट्रैक्ट किया है। उसी तरह से करने के बाद आपके पास ये आंसर आ गया, ये फाइनल आंसर है आपके पास। इस, ये इसकी क्या है कि इसका आंसर है आपके पास जो कि आपने वेरीफाई करना था। आपने सिंपल है, आपको पता है कि दो नंबर को सब्ट्रैक्ट किस तरह से करते हैं, वन माइनस वन जीरो आएगा, ये माइनस वन है, ये माइनस और ये माइनस मल्टीप्लाई होंगे तो प्लस हो जाएगा, माइनस वन प्लस टू तो प्लस वन आएगा, सिमिलरली सो ऑन, ये सारे इस तरह से ही चलते जाएंगे। इसके नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास और ये इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है आपके पास, ये मैंने लिखा भी है लॉन्ग इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चंस। वो ये कहता है कि इफ ए इक्वल है iota two iota one minus iota, B equal है minus iota one two iota one and C equal है two iota minus one minus iota iota, then show that. आपने क्या करना है कि ये associative law of multiplication of matrices हैं, इनको आपने वेरीफाई करना है कि पहले लेफ्ट हैंड साइड को फाइंड करना है, फिर राइट हैंड साइड को फाइंड करना है और देखना है कि लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड का दोनों का आंसर सेम आ रहा है या नहीं आ रहा।
अब देखें तो लेफ्ट हैंड साइड को देखें तो ये पहले ब्रैकेट में लिखा हुआ है कि ए मैट्रिक्स बी से मल्टीप्लाई हो रहा है, देन फिर सी मल्टीप्लाई हो रहा है, और राइट साइड पे पहले बी और सी मल्टीप्लाई हो रहे हैं, उनका जो आंसर आएगा उसको ए मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे हम। और इन तीनों मैट्रिक्स का जो ऑर्डर है वो स्क्वायर मैट्रिसेस हैं, दो ही रोज हैं सभी के और दो ही कॉलम्स हैं, तो ये आपस में मल्टीप्लाई हो सकते हैं ईजीली। अब लेफ्ट हैंड साइड लेंगे, जब लेफ्ट हैंड साइड में सबसे पहले आपने ये ब्रैकेट वाली टर्म्स को सॉल्व करना है, यानी कि ए और बी को पहले मल्टीप्लाई करना है आपने। ये ए के आपने वैल्यू लिख ली और ये बी की वैल्यू लिख ली है। अब आपको पता है कि ये फर्स्ट रो जो है फर्स्ट कॉलम से मल्टीप्लाई होगी तो इसकी ये फर्स्ट एंट्री बनेगी, ये फर्स्ट रो सेकंड कॉलम से मल्टीप्लाई होगा तो इसकी ये सेकंड एंट्री बनेगी, ये इसी तरह से ये सेकंड रो जो है फर्स्ट कॉलम से मल्टीप्लाई होगा तो इसकी ये थर्ड एंट्री बनेगी, इसी तरह से ये सेकंड रो जो है जब सेकंड कॉलम से मल्टीप्लाई होगा तो इसकी लास्ट फोर्थ वाली एंट्री बनेगी आपके पास। आपको पता है इससे पहले भी आपने देखा हुआ है कि किस तरह से दो मैट्रिसेस को आपस में मल्टीप्लाई करते हैं, 3.1 में भी और 3.2 के क्वेश्चन नंबर 2, 3 और 4 में भी। ये आपने उसी तरह से इनको मल्टीप्लाई करना है। ये अयोटा इस माइनस अयोटा से मल्टीप्लाई आया होगा, फिर प्लस आएगा बीच में, फिर ये टू अयोटा इस टू अयोटा से मल्टीप्लाई होगा, फिर सिमिलरली ये अयोटा इस वन से मल्टीप्लाई होगा, फिर प्लस आएगा, फिर टू अयोटा इस अयोटा से मल्टीप्लाई होगा, तो ये टर्म आएगी। इसी तरह से सो ऑन इनको मल्टीप्लाई करेंगे। देन आपके पास जहाँ पे अयोटा स्क्वायर आ रहा है इसकी जगह पे इसकी वैल्यू पुट कर दे जो कि माइनस वन के इक्वल होती है। ये सॉरी मैंने यहाँ पे ये गलत लिखा हुआ है, ये माइनस वन होती है, ये iota square equal to minus one होगा, ये गलती है, ये माइनस वन है प्लस वन नहीं है। इसकी वैल्यू आपने पुट कर दी है, यहाँ पे मैंने माइनस वन ही पुट किया हुआ है, लिखने में गलती हो गई है मेरे से, सॉरी। अब आपने इनकी जगह पे वैल्यू पुट कर दी, वैल्यू पुट करने के बाद आपने इनको सॉल्व किया तो ए बी जो मैट्रिक्स मल्टीप्लाई होके आए हैं तो उनका आंसर ये आया है आपके पास। अब आपने क्या करना है कि ए बी का जो आंसर आया है उसको सी से मल्टीप्लाई करना है, सी मैट्रिक्स से। ये ए बी का आंसर आ गया और ये सी मैट्रिक्स आ गया, इसको भी उसी तरह से आपने मल्टीप्लाई करना है जिस तरीके से ऊपर आपने ए बी को मल्टीप्लाई किया है। अब ए बी को मल्टीप्लाई किया है आपने, जब सी से मल्टीप्लाई करेंगे ए बी के आंसर को, आपको पता है ये फर्स्ट रो जो है इस फर्स्ट कॉलम से मल्टीप्लाई होगा तो ये एंट्री बनेगी, ये फर्स्ट रो जो है इस सेकंड कॉलम से मल्टीप्लाई होगा तो ये एंट्री बनेगी, ये सेकंड रो जो है फर्स्ट कॉलम से मल्टीप्लाई होगा तो ये एंट्री बनेगी, और ये टू जो है ये सेकंड रो सेकंड कॉलम से मल्टीप्लाई होगा तो ये एंट्री बनेगी आपके पास। और आपने वेरीफाई करना है कि ये सही लिखा हुआ है मैंने, सभी स्टूडेंट्स ने, होमवर्क है आपका ये। अब आपने क्या करना है, जहाँ पे आयोटा स्क्वायर है उसकी जगह पे उसकी वैल्यू पुट कर दी है आपने, ये टू आयोटा और ये minus six iota minus eight iota हो जाएगा, ये आयोटा स्क्वायर लिखा इसकी जगह पे माइनस वन लिख दिया आपने। इसी तरह यहाँ पे ये जो है माइनस वन आएगा, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, थ्री प्लस वन फोर हो जाएगा और ये plus iota as it is आ जाएगा। इसी तरह से सो ऑन इन सारों को आपने ऐड कर लेना है। ये आपके पास क्या आया, लेफ्ट हैंड साइड का आंसर आया है आपके पास। अब राइट हैंड साइड में आपने क्या करना है, ये आपका होम प्रैक्टिस क्वेश्चन है, ये आपने मुझे सॉल्व करके भेजना है, इसका भी आंसर यही आना चाहिए, लेकिन उसमें कैलकुलेशन डिफरेंस होगी, एंड पे आंसर ये आएगा, लेकिन कैलकुलेशन डिफरेंस होगी, मैं सभी का चेक करूंगा और ये आपने भेजना है लाजमी।
अब आपने क्या करना है, इसमें सबसे पहले आपने बी और सी को मल्टीप्लाई करना है। जिस तरह लेफ्ट हैंड साइड में आपने ए और बी को मल्टीप्लाई किया, इसमें पहले बी और सी को मल्टीप्लाई करना है और उसका जो आंसर आएगा फिर उसको ए को उसके साथ मल्टीप्लाई करना है। तो इसके साथ ही आज का लेक्चर जो है ये आपके पास एंड है। ये ही आपका होम प्रैक्टिस क्वेश्चन है और इसको आपने अच्छी तरीके से करना है और कल शाम पाँच बजे से पहले पहले मुझे आपने सेंड करना है।